Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग रिक्रिएट कर रहे हैं ये वाला ड्रेस और ये है हमारी आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच का ड्रेस नंबर 18 17 ड्रेसेस जो है वो मैं ऑलरेडी जो है बना चुकी हूँ। और गाइस इसका जो बीटीएस होगा ना बिहाइंड the scene वो सब आपको जो है मेरे व्लॉग चैनल पे मिलेगा। तो मेक श्योर कि आप लोग मेरे व्लॉग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज जो है हम लोग इसका दुपट्टा डिजाइन करेंगे। सबसे पहले जो भी हैंड एम्ब्रॉयडरी वगैरह है सब कुछ पसंद आए वीडियो और हेल्पफुल रहे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो मैंने ये ढाई मीटर का ऑर्गेन्जा का दुपट्टा लिया हुआ है, मतलब फैब्रिक लिया हुआ है और इसी पे हम कढ़ाई करके जो है इसका सूट बनाएँगे। तो मुझे ना मतलब थोड़े लॉन्ग दुपट्टे अच्छे लगते हैं, तो इसलिए मैं हमेशा ढाई मीटर का दुपट्टा बनाती हूँ। अगर आप लोगों को छोटा पहनना मतलब छोटा कैरी करना पसंद है तो आप लोग इससे छोटा भी बना सकते हैं, लेकिन मेरे को जो है अच्छा लगता है मतलब बड़ा दुपट्टा कैरी करना, तो इसलिए मेरे को ढाई मीटर के पसंद आते हैं। बाकी थोड़ा बहुत छोटा तो ये हो ही जाएगा साइड में इसके जब किनारी बनेगी तो। तो चलिए अब मैं इसको कैसे कढ़ाई करूंगी क्या करूंगी वो सारे प्रोसेस आप लोगों को साथ के साथ दिखाती जाऊंगी, ठीक है जी।
तो जी सबसे पहले मैंने ना एक पेपर पे जो मुझे डिज़ाइन चाहिए था उसको मैंने ड्रॉ कर लिया है। ये देखिए इस तरह से मैंने सेंटर में जो है थ्री लीफ इस तरह से बनाई है और बाकी स्कैलप बनाया है इस तरह से। मैंने ये करीबन ढाई इंच लंबा जो है इसका जो बीच का है ना स्कैलप वो रखा है। आप अपने अकॉर्डिंग बड़ा छोटा बना सकते हैं जैसा आपको ठीक लगे। उसको मैंने फिर स्केच से डार्क कर दिया है और अब जो है इसके ऊपर मैंने इस तरह से ऐसे जो हम दुपट्टा बनाएंगे ना उसकी किनारी को रखा हुआ है। और अब एक मैंने वाइट पेंसिल ली है, इससे ना बहुत अच्छा जो है छपता है पूरा बहुत अच्छे से और ना ये मतलब मिटता नहीं है। तो आप ये वाली पेंसिल जो है ले लीजिए, ये बहुत ज़्यादा काम आएगी आपके, मतलब फैशन डिज़ाइनिंग में ना ये बहुत ज़्यादा काम आती है। तो ये पेंसिल आप लोगों के पास होनी ज़रूरी है। अगर ये चौक से करेंगे आप या फिर अगर आप पेंसिल से करेंगे तो वो ना मतलब छपा हुआ रह जाता है। इससे क्या होता है, ये वाइट होता है, छपा हुआ भी नहीं रहता और ये झड़ता भी नहीं है, इससे ईजिली जो है दिख जाता है। तो देखिए अब इस तरह से जो मैंने सेम डिज़ाइन बनाया था उसको मैं इस तरह से ऐसे ड्रॉ कर लूँगी। हम चाहें तो ना जो हमारा बटर पेपर होता है उस पर खाका बनाकर भी कर सकते हैं, लेकिन इतने खाके बनाकर रखेंगे कहाँ, तो वो बहुत ज़्यादा मतलब मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा लेंदी प्रोसेस हो जाता है। तो इसलिए मैं इस तरह से ऐसे इसको कर लूँगी। अब मैं क्या करूँगी, इतना मैंने बना लिया है और देखिए अब ये छुट भी नहीं रहा है, मैंने आप लोगों को दिखा दिया। अब मैं थोड़ा सा और आगे इसको बढ़ा लूँगी इस तरह से और इस तरह से सेम मैं इसको ऐसे ही रखती जाऊँगी। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल बराबर से आपने रखना है ताकि जो आपकी लाइन है आपके स्कैलप की वो एकदम सीधी आए, लाइन एकदम सीधी आनी चाहिए। तो देखिए बिल्कुल मैं तरीके से उसको रख रही हूँ और फिर जो है अगेन हमने इसको इस तरह से ऐसे ड्रॉ करना है, ठीक है जी। तो जी अब यहाँ पर मैंने देख सकते हैं आप लोग चारों साइड दुपट्टे के जो है मैंने इस तरह से ऐसे इस डिज़ाइन को ड्रॉ कर दिया है उस पेंसिल से। ये देखिए मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ पूरा मैंने जो है चारों पर, और जो इसका किनारा है वो मैंने कुछ इस तरह से बनाया है। ये देखिए किनारे को मैंने ऐसे गोल, पहले मैं एकदम मतलब उसको भी मैं ऐसे गोल कर रही थी, लेकिन फिर मैंने उसको इस तरह से ऐसे वी शेप में कर दिया। मुझे गोल अच्छा नहीं लग रहा था। तो अब देख सकते हैं आप लोग, पूरे पर मैंने इसको कंप्लीट कर दिया है। अब हमने इस पर जो है कढ़ाई करनी है। तो देखिए, कढ़ाई के लिए मैं यहाँ पर आरी नीडल का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप लोगों को आरी नीडल नहीं यूज़ करनी आती है तो हाथ वाली सुई से भी आप कर सकते हैं, क्योंकि इससे पहले वाला जो मैंने वीडियो बनाया है ना, उसमें हाथ से हम इसको कैसे करते हैं वो मैंने बताया है। इसकी जो मैंने स्लीव्स डिज़ाइन करी है ना उसमें, तो उसका वीडियो भी मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देखिए, आरी नीडल से जो है कटदाने का मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ गोल्डन कलर का, और उससे जो है जो हमने ये वाइट वाली लाइन से जो भी डिज़ाइन ड्रॉ किया हुआ है, एक एक जो है कटदाना छोड़कर हम इस तरह से ऐसे इसको लगाते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। बाकी आपको ये नहीं आता है, आप लोग इसको नॉर्मल जो हमारी हैंड नीडल होती है उससे भी आप इसको बहुत ईजिली कर सकते हैं। और जी अब जो हमारी लीफ है वहाँ पर भी हम इसी तरह से ऐसे ही इस कटदाने को लगा देंगे। और ये देखिए इस तरह से जो है हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। बाकी गाइज इसका प्लाजो और जो इसकी स्लीव्स पर मैंने डिज़ाइन बनाया है उन सब का वीडियो दोनों वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। अभी इसके जो है जो इसका सूट है ना उसका वीडियो आएगा, ये मैं दुपट्टे का वीडियो डाल रही हूँ, ठीक है। तो देखिए अब इसी प्रोसेस से जो है हमने जितने भी हम मतलब जितनी भी है पूरा dupatta जो है हमने तैयार कर लेना है। अब एक नीच एक लाइन और मैंने नीचे की कटदाने की यहाँ पर लगाई है। मेरे को ना स्कैलप बहुत पतला लग रहा था तो मैंने सोचा डबल कर देती हूँ। तो देखिए डबल मैंने कर दिया है। अब यहाँ पर मैं ये ज़री यूज़ कर रही हूँ। ये ज़री ना मैं बिल्कुल किनारे पर बिल्कुल पतला पतला इससे करूँगी तो इससे ना बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। तो ये वैसे उतना ज़रूरी नहीं है, आप इसे छोड़ भी सकते हैं, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगता है तो इसलिए जो है मैंने बिल्कुल किनारे पर इसको किया है। तो जी देख सकते हैं आप लोग पूरा जो हमारा dupatta है वहाँ पर जो हमारा एम्ब्रॉयडरी वर्क था वो मैंने डन कर दिया है और बहुत फिनिशिंग के साथ हुआ है ये। अब जो है हमने इसका स्कैलप कट करना है, तो यहाँ पर मैंने सोल्डरिंग आयरन का यूज़ किया है, उससे मैं इसका स्कैलप कट कर रही हूँ। और गाइज़ ज़रूरी नहीं है कि आपने ये सोल्डरिंग आयरन ही यूज़ करनी है, आप इसकी जगह अगरबत्ती, मोमबत्ती, पहले आप लोग कैंची से मतलब इसको काट दें, थोड़ा सा हल्का हल्का सा रह जाए, बिल्कुल कढ़ाई नहीं कटनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। उसके बाद जो है आप लाइटर वगैरह से या फिर मोमबत्ती से, अगरबत्ती से ना इसको मतलब जो है इसको हल्का सा ऐसे जला सकते हैं। उससे क्या होता है ना हमारे रेशे नहीं निकलते हैं। तो अगर हम सोल्डरिंग आयरन से करते हैं तो तब भी वही होता है कि ये जल के जो है सिकुड़ जाते हैं सारे धागे और हमारा जो है रेशा नहीं निकलता है। तो सेम वही आप जो है अगरबत्ती मोमबत्ती से भी कर सकते हैं। जब मैंने फैशन डिज़ाइनिंग सीखी थी तो हमें उसी तरह से सिखाया था, बट अब ये सोल्डरिंग आयरन से भी मतलब इसको बहुत लोग करते हैं, तो मैंने सोचा मैं भी करती हूँ। तो ये मेरा फर्स्ट ट्राई है, मतलब मुझे लेकिन ज़्यादा पसंद मतलब अगरबत्ती से करना है, उससे ना बहुत जल्दी होता है, इससे ना थोड़ा सा टाइम लग रहा था, उससे बहुत जल्दी होता है। तो अब देखिए पूरा जो भी हमारे चारों साइड का स्कैलप है ना उसको हम इसी तरह से ऐसे ही कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से।
तो जी, अब मैंने देखिए चारों साइड का जो हमारा स्कैलप था उसको मैंने कट कर दिया है। अब यहाँ पर हम फैब्रिक ग्लू का यूज़ कर रहे हैं और बिल्कुल जो स्मॉल साइज़ की हमारी जो स्टोन होती है ना वो हम यूज़ कर रहे हैं और वो हम इसके सेंटर में लगाएंगे। अगर मैं चाहती तो कढ़ाई से भी जो है पूरे मतलब जो इसका बीच है उसको भर सकती थी दुपट्टे को, लेकिन उससे क्या होता मतलब वहाँ पे ना नीचे धागे छूट जाते तो वो फिनिशिंग नहीं आती उतनी अच्छी बैक साइड से। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, हमने यहाँ पर फैब्रिक ग्लू लिया है और फिर उसके बाद एक एक स्टोन करके ना हम इस पर पेस्ट करते जा रहे हैं। तो ये बहुत ईजी प्रोसेस भी होता है और मतलब देखने में भी अच्छा लगता है। और इसको जब भी भी आप वॉश करेंगे, कई लोग पूछते हैं कि फैब्रिक ग्लू अगर यूज़ करो तो वो वॉश के बाद छुटता नहीं है। तो अगर आप मतलब जैसे कपड़े को ना आपने तुरंत मतलब धोना है और उसको डाल देना है और बहुत ज़्यादा ऐसे हाथों से रगड़ रगड़ के नहीं धोना या फिर मशीन वॉश ना करें आप लोग। आप ना उसको मतलब डिप करके अच्छे से मतलब उसको धोएं, बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं होता। मतलब रगड़ेंगे तो कुछ भी रहेगा, कितना भी मजबूत तो वो छूटेगा ही। अगर आप लोग एहतियात बरतेंगे और तरीके से करेंगे ना तो नहीं छूटेगा, इतनी जल्दी नहीं छूटता है। ऐसा नहीं है कि पानी पड़ते ही निकल जाएगा, ऐसे नहीं छूटता। तो जी तो और ना जब फैब्रिक ग्लू लगाएंगे उसके मतलब पाँच छः सेकंड के बाद आपने जो है स्टोन को चिपकाना स्टार्ट करना है, वरना आपका स्टोन ना उतनी अच्छे से पेस्ट नहीं होगा। तो देखिए अब मैंने पहले पूरे में इसको ग्लू लगा लिया है, अब मैं और मेरी सिस्टर जो है इसको पेस्ट कर रहे हैं क्योंकि काफ़ी बड़ा dupatta है ढाई मीटर का, जब तक ग्लू सारी सूख जाएगी। उसके बाद मैंने जो है एक वन नाइट के लिए इसको छोड़ दिया था और ये है इसकी फाइनल फिनिश लुक। देख सकते हैं आप लोग, हमारा जो dupatta है वो बनकर तैयार है। और जी पहनने पर ये कुछ इस तरह से दिख रहा था, देख सकते हैं आप लोग। बाकी अब रह गया इसके फ्रॉक का वीडियो, जो इसका आ, मतलब सूट है ना उसका वीडियो, तो उसका जो है मैं नेक्स्ट वीडियो जब भी, भी डालूंगी तब मैं उसका आप लोगों को जो है वीडियो दूंगी। बाकी dupatta आप लोग पास से देख सकते हैं, बहुत सुंदर बनकर तैयार हुआ है। आप लोगों को कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। और इसका अगर ब्लॉग पार्ट देखना होगा आप लोगों को तो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया है कि आप लोग मेरे vlog channel को सब्सक्राइब कर लें। अभी मैंने डाला नहीं है वीडियो, लेकिन मैं इसको कल डालूंगी, पहले ये वाला वीडियो डाल दूँ उसके बाद डालूंगी। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।